दान की विशेश महत्ता है बिना दान की जीव की कोई गती नहीं है अब दान किसको दीजिए दान देने के भी कुछ नियम होते हैं भूके को भोजन कराओगे निवस्तर को वस्तर पहनाओगे प्यासे को पानी पिलाओगे तो आपको दुआई मिलेंगी एक घड़ा भरा हुआ है और भरे हुए घड़े में तुम पानी भरोगे तो कहा जाएगा? सलग जाएगा और खाली भड़े में तुम पानी भरोगे तो भर जाएगा और जिसका पेट भरा हुआ है उसको तुम चपन भोग खिलाओगे न भईया वो विश के समान लगेगा और भूके को तुम सूखी रोटी खिलाओगे तो अम्रत का समान लगेगा अदद्य दानाश भवे दरिद्री भईया जो दान नहीं देता है ना मालूम है वो क्या होता है वो दरिद्री होता है दो भाई है एक भाई गरीब है एक भाई अमीर है और गरीब अमीर बनना चाहिए कभी नी बन सकता क्यों? क्योंकि पहले जन्ह में कोई पुन्य कर्म किया ही नहीं उसने अदद्य दानाश भवे दरिद्री जो दान नहीं देता वो अगले जन्ह में दरिद्री होता है और दरिद्र भावश्य करो थी पापम. देखो भाई जब दरिद्री होगा, तो अच्छे काम लूदि ही करेगा, किसी की चूरी करेगा, किसी की जयी काटेगा, उसके मने में बुरे बुरे भिचाराएंगे. दरद्र भावश्य करोती पापम और पापम प्रभावा नरकम प्रयाती और पाप करेगा तो बैकुंट थोड़ी मिलेगा उसको उसको तो नरक मिलेगा पुनर दरद्रम पुनरेव पापी पुने दरद्री होगा पुने पापी होगा इदर इदरी हो गया पुने पापी होगा इसलिए दान देना चाहिए लेके दान भी सलासे ही करने चाहिए सरदार जी दान हमेशा सलासे ही करना चाहिए पती पत्नी की सला हो तो दान करना चाहिए अन्था दान नहीं देना चाहिए परिवार की सला हो झाल झाल